नमस्ते। देखते हैं आपके पर्सन आपको अर्जेंट क्या कहना चाहते हैं, क्या है उनके दिल की बातें जो वो आप तक पहुंचाना चाहते हैं लेकिन वो कुछ कर नहीं पा रहे हैं। तो ये है पाइल नंबर वन और ये है पाइल नंबर टू। आपको इसमें से एक पाइल सिलेक्ट करना है। देखते हैं आपके पर्सन आपको क्या मैसेज देना चाहते हैं, ठीक है। आई होप आपने पाइल सिलेक्ट कर लिया होगा। हम स्टार्ट करते हैं पाइल नंबर वन। तो जिन्होंने भी पाइल नंबर वन सिलेक्ट किया है, देखते हैं क्या कहना चाहते हैं आपके पर्सन आपसे। आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि आप प्यार डिज़र्व करते हो, ठीक है। आपके पर्सन को शायद पता है कि आप बहुत नाराज़ रहते हो, बहुत सैड रहने लगे हो आजकल, तो आपके पर्सन आपको कहते हैं कि तुम खुश रहा करो। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि तुम डिज़र्व करते हो प्यार और तुम्हें वो प्यार मैं दूंगा और तुम अब खुश रहा करो, अपने आप को तकलीफ मत दो, ठीक है। अब देखते हैं टैरो से आपके पर्सन आपको क्या बताना चाहते हैं। सबसे पहले वो आपको बताना चाहते हैं कि वो आप ही के साथ शादी करेंगे, चाहे जो हो जाए, कितने भी प्रॉब्लम आ जाए, कितने भी ऑब्स्टिकल्स का सामना करना पड़े, लेकिन वो पर्सन आप ही के साथ शादी करेंगे। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी क्या बता रही है कि बहुत ज़्यादा सपने तो देख रखे हैं दोनों ने, लेकिन ऐसे कुछ प्रॉब्लम क्रिएट हुए हैं कि आप दोनों को अलग होना पड़ा है, आप दोनों के बीच में बिल्कुल बातचीत नहीं है। और फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी वापस ग्यारह ग्यारह टी एफ जर्नी में यहाँ पर कुछ लोग हो सकते हैं और बहुत तड़पाया है इस जर्नी ने आप दोनों को। फोर ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि वो आप ही से शादी करेंगे। द डेविल की एनर्जी क्या बता रही है, आपके पर्सन आपको बहुत ज़्यादा एक मैग्नेट की तरह देख रहे हैं। उस इंसान को लगता है कि वो चाहे कितना भी आपको भूलने की कोशिश करे, वो कभी भी आपको नहीं भूल पाएंगे। और आपके जो हो सकता है कि आप में एक गजब का अट्रैक्शन है। द डेविल की एनर्जी क्या बता रही है कि इंसान आपको छूना चाहते हैं, आपके पास वापस आना चाहते हैं, तड़प रहे हैं बहुत, मतलब बेसब्री से। आप दोनों के बीच में जो कुछ भी दूरियां हैं वो उन दूरियों को मिटाना चाहते हैं और आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि वो उन दूरियों को बहुत जल्द मिटाएंगे। और ना कि सिर्फ वो आपके साथ फिजिकल होना चाहते हैं, तो वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, आपसे शादी करना चाहते हैं, इस रिश्ते को बहुत आगे लेकर जाना चाहते हैं और वो आपको एक दिलासा दे रहे हैं कि वो बहुत जल्द आपकी ज़िंदगी में वापस आएंगे और खाली हाथ नहीं आएंगे, कमिटमेंट लेकर आएंगे। उन्होंने आपके लिए बहुत ज़्यादा सपने देख रखे हैं। वो आपको दुनिया की सारी खुशियाँ आपके कदमों में लेकर आना चाहते हैं। वो आपको बहुत ज़्यादा खुश रखना चाहते हैं और उन्होंने आपको लेकर जितने भी सपने देखे हैं, वो पर्सन आपसे कहते हैं कि वो उन सपनों को पूरा करेंगे।
ठीक है, वो अपने सपनों को अधूरा नहीं छोड़ेंगे। The emperor की एनर्जी है, आपके पर्सन आपको बताना चाहते हैं कि हाँ उन्होंने अपने गुरूर में आकर, अपने घमंड में आकर कुछ गलतियाँ कर दी हैं, लेकिन वो अपनी गलतियों को सुधारेंगे। और the emperor की एनर्जी है, आपके पर्सन आपसे ये भी कहते हैं कि आपका जो एटीट्यूड है इस इंसान को बहुत ज़्यादा पसंद है, ठीक है। अगर आप भारी भरते हो, भारी भरते हो मतलब रूठ जाते हो या कोई ज़िद्दीपन करने लग जाते हो, तो इस इंसान को वो जो नोकझोंक चलती रहती है वो पसंद आती है। और आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि मैं तुम्हें बहुत ही जल्द मिलूंगा। सिक्स ऑफ कप्स की एनर्जी है, वो पर्सन आपसे कहना चाहते कि तुम मुझे मेरे सोलमेट ही लगते हो, ये रिश्ता मुझे बहुत डिवाइन और बहुत ही ज़्यादा सबसे हटके, मतलब इस इंसान के लाइफ में कभी कोई आया भी था तो वो इस तरह से उसने कभी किसी के लिए फील नहीं किया है जिस तरह से उसने आपके लिए फील किया है। तो आपके पर्सन आपसे कहना चाहते कि जो रिश्ता है हमारा वो कुछ अलग है, कुछ डिवाइन है इसमें, कुछ बहुत ही ज़्यादा इमोशनली अटैच हो गए हो आप दोनों। फिजिकल अट्रैक्शन है, इमोशनली बहुत ज़्यादा फील करते हैं और ऊपर से शादी का वादा भी कर रहे हैं वो आपसे। वो कहते हैं कि मैं तुम्हारे सारे सपनों को पूरा करूँगा, ठीक है। अब देखते हैं और क्या कहना चाहते हैं। आपके पर्सन कहते हैं कि वो ज़्यादातर पास्ट के एनर्जी में जी रहे हैं या तो फ्यूचर की चिंता कर रहे हैं। उस इंसान का कहीं भी मन नहीं लगता है आपके बिना। आपके पर्सन कहते हैं कि तुम बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल हो और यही तुम्हारा जो अंदाज़ है मुझे पसंद आता है। अलोननेस, आपके पर्सन कहते हैं कि तुम्हारे बिना मैं बहुत ज़्यादा अकेला पड़ गया हूँ, बहुत ज़्यादा, ना किसी का साथ है, ना किसी के साथ कुछ शेयर कर सकता हूँ। तुम थे तो एक एक दिन मतलब कितना खूबसूरत जाता था, और आज एक ऐसा वक्त आया है कि अकेलेपन ने मुझे बहुत ज़्यादा सैड बना के रख दिया है। देखो कंपैरिजन, आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि मैं तुम्हारे साथ जो दिन बिताए थे उन दिनों को और आज के जो दिन हैं उनको कंपैरिजन करता रहता हूँ और सैड होता रहता हूँ। अब मैं क्या करूँ, कुछ कर नहीं सकता, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो मेरे हाथ में नहीं हैं। अकेलेपन से गुजर रहा हूँ, बहुत अकेला पड़ गया हूँ तुम्हारे बिना, ऐसा वो आपसे कहना चाहते हैं। और आपके पर्सन आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि उनके दिमाग में बहुत ज़्यादा नेगेटिव ख्याल आते हैं। वो कितना भी इस चीज़ को कंट्रोल करें, वो कितने भी अपने दिमाग को कंट्रोल करने की कोशिश करें, लेकिन वो पर्सन कहते हैं कि मैं क्या करूँ, मेरे दिमाग में नेगेटिव थॉट्स आते हैं, डर भी लगता है मुझे कि आ, मैं तो चाहता हूँ शादी करना तुम्हारे साथ, लेकिन ये शादी होगी कि नहीं होगी इस बात का बहुत ज़्यादा डर लगता है। लेकिन तुम चिंता मत करना, मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूंगा, मैं तुम्हारे लिए पूरी पूरी कोशिश करूँगा।
तो वो आपसे कहते हैं कि तुम थोड़ा पेशेंस रखो, तुम चिंता मत करो, ठीक है। अगर आपके दिमाग में कुछ नेगेटिव ख्याल आते हैं, अगर आपके पर्सन को पता है कि आप हमेशा ही नेगेटिव रहते हो, तो वो पर्सन आपको कहते हैं कि तुम पॉजिटिव सोचा करो, ठीक है। आपके पर्सन कहते हैं कि तुम अकेलेपन से बाहर निकलो। अगर आपने इस इंसान को कभी दूसरों के साथ कंपैरिजन किया है तो आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं तुम मुझे दूसरों के साथ कंपेयर मत करो, मेरी बराबरी कोई नहीं कर सकता, तुम्हें जो प्यार मैंने दिया है तुम्हें कोई और उतना प्यार नहीं दे सकता। और सेम वो आपके लिए भी सोचते हैं कि तुम्हारी भी बराबरी कोई और नहीं कर सकता, तुमने जिस तरह से मुझे प्यार दिया है, तुमने जिस तरह से मुझे रिस्पेक्ट दिया है, वो भी कोई और तुम्हारे अलावा नहीं कर सकता। तो मुझे लगता है कि आपके पर्सन फ़िलहाल तो आपको यही कहते हैं कि तुम खुद से प्यार करो, तुम अपनी केयर करो और मैं बहुत जल्द आऊँगा, तुम्हें मिलूँगा, और ना कि सिर्फ मिलूँगा तो मैं इस रिश्ते को आगे भी लेकर जाऊँगा और शादी तक इस रिश्ते को लेकर जाऊँगा और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। ये बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव कार्ड्स यहाँ पर आए हैं गाइस। आपके पर्सन आपको थोड़ा पेशेंस रखने के लिए कह रहे हैं, वो बोलते हैं कि तुम थोड़ा पेशेंस रखो, कुछ नहीं होने वाला, सब ठीक होने वाला है। और जस्टिस देखो, आपके पर्सन कहते हैं कि वो आपको जस्टिस देने वाले हैं, वो जो कुछ भी उसने गलत किया है वो पूरा पूरा न्याय आपके साथ करना चाहते हैं और इसीलिए वो कहते हैं कि तुम शांत रहो, सब कुछ ठीक होने वाला है, तुम चिंता करो ही मत। और यहाँ पर है नाइट ऑफ पेंटाकल्स, वो आपको इस रिश्ते में स्टेबिलिटी देना चाहते हैं, वो इस रिश्ते में बहुत ज़्यादा आगे जाना चाहते हैं इस रिश्ते में, ठीक है। वो आपको सारी खुशियाँ देना चाहते हैं। मैंने पहले ही बोला कि वो आपको सारी खुशियाँ देना चाहते हैं, वापस वही एनर्जी कि वो आपको सारी खुशियाँ देना चाहते हैं, ठीक है। और ना कि सिर्फ खुशियाँ, तो वो न्याय देना चाहते हैं आपको, ये बहुत बड़ी बात है। अगर आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक करके रखा है तो वो आपसे कहते हैं कि वो बहुत जल्द आपको अनब्लॉक करेंगे। अगर आपने उस इंसान को ब्लॉक करके रखा है तो वो आपसे कहना चाहते हैं कि उनको अनब्लॉक करो। आपके पर्सन बहुत ज़्यादा फिज़िकल होने के लिए उनके मन में ख्याल आते हैं, वो बोलते हैं कि मैं तुमसे मिलना चाहता हूँ, बेसब्र हुआ जा रहा हूँ, ठीक है। वो आपके साथ इस ऐसे कंडीशन में आना चाहते हैं, वो आपके साथ रहना चाहते हैं। हो सकता है इस इंसान के ऐसा हुआ है कि इसने आपको ब्लॉक करके रखा है और हो सकता है कि कभी कुछ आपके पीठ पीछे ऐसा हुआ है जो इंसान आपके साथ शेयर नहीं करना चाहता था, लेकिन अब वो सारी बातें आपसे शेयर करना चाहते हैं गाइस, ठीक है। राशि कौन से कौन सी राशि है? एरीज, leo, सजिटेरियस है, कैप्रिकॉन है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसी है, एरीज है और लिब्रा है, टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन है, ठीक है। ये सारी राशि हैं।
क्या कहना चाहते हैं? आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि आप उनको बहुत ज़्यादा कीमती फील करवाते हो, मतलब वो इंसान बहुत कीमती है आपके लिए, और वो जो फील होता है उसके बाद उस इंसान के लिए वो गज़ब है, ठीक है। क्या कहना चाहते हैं? और लाइक अ प्रिंसेस आप ट्रीट करते हो उस इंसान को, आप उस इंसान को बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हो, ठीक है। और जिस तरह से आप इम्पोर्टेंस देते हो तो उस इंसान को बड़ा मज़ा आता है, अच्छा लगता है उनको। सर पे बिठा के रखा है आपने उस इंसान को। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि आपको टच करना, ठीक है, सबसे फेवरेट फीलिंग, वंडरफुल आज तक की, ठीक है, ओके। आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि दुनिया में तुम पहले ऐसे इंसान हो जिसे उसने अपने दिल की बातें शेयर की है कि कब उसका अच्छा अच्छा बुरा जो कुछ भी, ठीक है, उसके लाइफ में जो कुछ हुआ है या जो कुछ उसको लगता है वो सारी चीज़ें उसने आपके साथ शेयर की है। ऐसा इंसान दुनिया में आप पहले हो, ओके। तो आई होप आपको रीडिंग पसंद आई हो। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। पाइल नंबर टू, आपके पर्सन आपसे क्या कहना चाहते हैं गाइस? आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि वो इस रिश्ते के लिए अब सिर्फ दिल से और दिल से ही सोचने वाले हैं, ठीक है। और आपके पर्सन कहते हैं कि जब वो दिल से फैसला करेंगे तो क्या सही है क्या गलत है वो नहीं देखेंगे। अगर कुछ गलतियां भी आपसे हुई है या उस इंसान से हुई है तो मतलब वो कुछ गलतियां मायने ही नहीं रखती। ऐसे आपके पर्सन कह रहे हैं कि वो सब कुछ ठीक कर देंगे, आपको चिंता करने की आवश्यकता ही नहीं है, ऐसे आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं, ठीक है। वो आपसे कहना चाहते हैं कि उनके अंदर हिम्मत नहीं है, मे बी अभी वो आपके लिए कोई एक्शन नहीं ले पा रहे हैं, अपने घर वालों से बातचीत नहीं कर पा रहे हैं, आपके लिए स्टैंड नहीं ले पा रहे हैं। अगर ऐसा कुछ चल रहा है तो ये इंसान आपसे कहते हैं कि उनके अंदर हिम्मत की कमी है, लेकिन वो आपके लिए हिम्मत ज़रूर करेंगे। हिम्मत जुटाकर वो इस रिश्ते के लिए जो कुछ भी करना है वो करने की कोशिश अब इसके आगे करने वाले हैं, ठीक है। दी वर्ल्ड क्यों करने वाले हैं ये सब कुछ? क्योंकि आप ही उनकी दुनिया बन चुके हैं। वो पर्सन आपसे कहते हैं कि तुम नहीं तो कुछ भी नहीं है, तुम नहीं तो सब सुना सुना है, सब फीका फीका है। आपके पर्सन की दुनिया बन चुके हो आप। अब और इससे क्या हो सकता है उस इंसान से? उसने सब कुछ दिया है आपको, मतलब दिल से, ठीक है। जो कुछ भी फील किया उस इंसान ने दिल से फील किया है। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि वो रात भर सोते नहीं हैं आपकी यादों में, लेट नाइट तक जागते रहते हैं, परेशान होते हैं, बहुत ज़्यादा सैड फील करते हैं और उनको बहुत चिंता हो रही है आपकी भी कि आप पता नहीं किस हाल में हो, आप पता नहीं क्या फील कर रहे हो, आप पता नहीं कितना ज़्यादा रो रहे हो। डर लगता है इस इंसान को और आपकी बहुत ज़्यादा केयर हो रही है। वो आपसे कहना चाहते हैं कि मुझे तुम्हारी बहुत चिंता हो रही है कि पता नहीं कि तुम किस हाल में हो, ठीक है।
और वो आपसे कह, देखो वापस वही एनर्जी कि वो पर्सन को बहुत चिंता हो रही है कि तुम अकेलेपन में अब कैसे दिन काट रहे हो, तुम क्या फील कर रहे हो, तुम रो रहे हो, क्या हो रहा है तुम्हारे साथ। उस इंसान को डर लगने लगा है, वो चिंता कर रहे हैं बहुत ज़्यादा। और आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि अभी उनके लाइफ में फाइनेंशियल प्रॉब्लम चल रहे हैं और जैसे ही उनके फाइनेंशियल प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे वो आपकी तरफ आ जाएंगे। अभी आपके पर्सन कह रहे हैं कि तुम्हारे जैसा सपोर्ट करने वाला ना उसको ज़िंदगी में कभी मिला था ना मिलेगा। जिस तरह से आपने उस इंसान का हर वक्त साथ दिया है कोई नहीं दे सकता। ये उस इंसान को रियलाइज़ हो चुका है कि तुम्हारे जैसा साथ कोई नहीं दे सकता। फाइव ऑफ पेंटाकल्स के एनर्जी ऊपर से ये भी बताई कि वो इंसान आपको बताना चाहते हैं कि दुनियादारी क्या है, उसको अनुभव आ चुका है। जब उसके वक्त, जब उसके ऊपर बुरा टाइम चला है तो किसी ने भी उसका साथ नहीं दिया है। ये सब कुछ वो आपको बताना चाहते हैं कि आप क्या हो और दुनिया कैसी। इस इंसान ने बहुत लेसन लिए हैं, आपसे दूर जाकर बहुत लेसन लिए हैं। आपके पर्सन कहते हैं कि आपने उनको अभी तक जाना ही नहीं है। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि वो आपके लिए क्या फील करते हैं, क्या कुछ सहन करते हैं या किस दर्द में वो जी रहे हैं, आपने कभी उस इंसान को पहचाना ही नहीं है। आपके पर्सन आपके लिए न जाने कितने प्रेयर करते हैं, न जाने कितने कैंडल्स जला के वो आपको मांग रहे हैं भगवान को, ठीक है। वो बस आपको पाना चाहते हैं गाइस, और वो आपको बताना चाहते हैं कि तुमने मुझे अभी तक पहचाना नहीं है कि मैं तुमसे कितना ज़्यादा प्यार करता हूँ, ठीक है। इंटेंसिटी, आपके पर्सन कहते हैं कि ऊपर से ये तुम्हारा जो गजब का अट्रैक्शन है वो इस इंसान को रात को सोने नहीं देता है। एक पैशन, एक जुनून बन गए हो आप इस इंसान के लिए, ठीक है। तड़प रहे हैं वो आपसे मिलने के लिए। और क्या है, और आपके पर्सन कहते हैं कि एक तरफ तो मैं इतना तड़प रहा हूँ तुमसे मिलने के लिए और दूसरी तरफ है कि ये जो रिश्ता है ये कितना धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है, मतलब कुछ मूवमेंट नहीं है, कुछ एक्शन नहीं है इस रिश्ते में, ऐसे कैसे चलेगा, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, ऐसा आपके पर्सन सोच रहे हैं। ऐसे कछुए की चाल से मैं नहीं चल सकता, ऐसा आपके पर्सन सोच रहे हैं। वो आपको बताना चाहते कि हमें इस रिश्ते में सक्सेस ज़रूर मिलेगा, तुम चिंता मत करो, ये रिश्ता सक्सेसफुल बनकर रहेगा, ठीक है। वो पर्सन आपको जीतना चाहते हैं, इतना ज़्यादा पैशन है उस इंसान के दिल में आपके लिए कि वो आपको किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते, ठीक है। कंप्लेशन, आपके पर्सन चाहते कि तेरे बिना कहाँ ज़िंदगी में कंप्लेशन है, तेरे बिना सब कुछ सूना है, अधूरा है। आपके पर्सन ने मे बी ऐसा हो सकता है कि इस इंसान ने जब भी उसके ऊपर कुछ प्रॉब्लम आए थे उसकी ज़िंदगी में, तब उसने आपसे हेल्प ली है और आपने हमेशा ही इस इंसान को हेल्प दी है। दी वर्ल्ड भी है और कंप्लेशन भी है। इस इंसान को लगता है कि आपके बिना दुनिया मतलब कुछ है ही नहीं, ऐसी ज़िंदगी जी रहे हो कि जिसमें कुछ है ही नहीं।
आप थे तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, आप थे तो सब कुछ सपोर्ट भी था, फाइनेंशियल सपोर्ट भी शायद किस कुछ लोग यहाँ पर कर रहे थे। तो इस इंसान को बड़ा ये आश्चर्य हो रहा है कि ऐसे कैसे हो सकता है कि उसके बिना ज़िंदगी कितनी फीकी फीकी हो गई है, कितनी सोनी सोनी हो गई है। तेरे बिना ज़िंदगी में बस अंधेरा छाया है। आपके पर्सन ऐसा कहते कि जब तक तुम वापस नहीं आओगे उस इंसान की ज़िंदगी में उजाला नहीं आएगा। जब से तुम गए हो या जब से वो इंसान आपको छोड़कर चला गया है, उसकी ज़िंदगी में चारों तरफ उसको अंधेरा ही अंधेरा दिखाई देता है और वो इस अंधेरे से बाहर निकलना चाहता है, वो आपकी तरफ आना चाहता है। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि अगर कुछ गलतियाँ उनसे हुई है तो आप माफ़ कर दो, क्योंकि वो आपकी तरफ बढ़ने के लिए रेडी हैं, वो आपकी तरफ आना चाहते हैं और ना कि सिर्फ आना चाहते हैं तो वो इस रिश्ते को सक्सेसफुल भी बनाना चाहते हैं। तो आपके पर्सन कहते हैं कि आप उनको साथ दो, ठीक है, आप उनको माफ़ करो उनकी गलतियों के लिए। आपके पर्सन कहते हैं कि वो आपसे शादी करेंगे, ठीक है, और शादी करने के लिए उनको किसी को भी मनाना पड़े वो करेंगे ये सब कुछ आपके लिए। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी क्या बता रही है, वो ना कि सिर्फ आपसे शादी करना चाहते हैं तो उस रिश्ते को निभाना चाहते हैं। शादी करना या रिश्ते में आगे बढ़ना ये खास नहीं है, लेकिन उस रिश्ते को सारी ज़िंदगी निभाना ये बहुत ज़रूरी है। और राशि है Cancer, Scorpio, Pisces, Libra, Aquarius, Gemini, Taurus, Virgo, Capricorn, Leo, ठीक है। आपके पर्सन आपको कहना चाहते हैं कि वो आपको किस करना चाहते हैं, वो आपको बाहों में भरना चाहते हैं, वो आपको छूना चाहते हैं और वो इसी चीज़ का, इसी वक्त का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं कि कब आप उनके करीब आए, कब वो आपको छुए, कब आपको बाहों में भरे, कब आपको किस करे। वो पर्सन आपसे कहते हैं कि अब उस वक्त का इंतज़ार नहीं हो रहा है। थ्री ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, बहुत ज़्यादा इंतज़ार कर रहे हैं आपके पर्सन उस घड़ी का। एरीज, leo, सैजिटेरियस, फायर बहुत ज़्यादा है इस इंसान के अंदर। आपके पर्सन आपसे कहते हैं कि वो आपके साथ बहुत ज़्यादा रोमांटिक होना चाहते हैं, वो आपको छूने के लिए बड़े ही बेसब्र हुए जा रहे हैं गाइस। और मे बी उस इंसान का कुछ ऐसा प्लानिंग है, कैंडल लाइट डिनर, ऐसा कुछ वो प्लानिंग कर रहे हैं। वो आपसे कहना चाहते हैं कि वो जब भी मिलेंगे तो आपको एक खूबसूरत डेट पर लेकर जाएंगे, ठीक है, जहाँ पर आप दोनों हो और कोई तीसरा ना हो, और वो आपको बहुत ज़्यादा प्यार करना चाहते हैं। आपके पर्सन कहते हैं कि तुम हमेशा जानते हो कि मैं क्या सोचता हूँ और अभी भी तुम सब कुछ जानते हो कि मेरे दिल में क्या है। आपके पर्सन कहते हैं कि तुम्हारी नाक दुनिया की सबसे खूबसूरत नाक है, बहुत क्यूट लगती है आपकी नाक इस इंसान को। ओके, आपके पर्सन कहते हैं कि तुम्हें पता है कि मेरे अंदर बहुत अजीब सी, मतलब हो सकता है इस इंसान के बहुत ज़्यादा आदतें ऐसे कुछ अलग ही हैं, कुछ अजीब सा बर्ताव करते रहते हैं आपके पर्सन, फिर भी आप उनको बहुत ज़्यादा पसंद करते हो, ठीक है। आपके पर्सन कहते हैं कि you care and comfort me when I am in bad mood. आपके पर्सन कहते हैं कि जब भी वो बैड मूड में होते हैं तो आप उन्हें बहुत ज़्यादा कंफर्ट फील करवाते हो। देखो गाइस, आपके पर्सन बड़े ही मतलब बड़े बेसब्र हुए जा रहे हैं आपसे मिलने के लिए, ठीक है। और हो सकता है पास्ट में इस इंसान ने आपको कभी इग्नोर किया था, आपने खुद ऑफ़र किया लेकिन इस इंसान ने इग्नोर कर दिया, और अब एक वक्त आया है कि आपके पर्सन बहुत ज़्यादा लालायित हो रहे हैं मिलने के लिए, बेसब्र हुए जा रहे हैं, वो मिलना चाहते हैं, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं। I hope आपको रीडिंग पसंद आई होगी। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।